गुड मॉर्निंग दोस्तों और भाइयों, हमारे यूट्यूब चैनल GYAN KA SAGAR में आप सबका स्वागत है। आज हम सीखेंगे मासा तथा लासा में संबंध। दोस्तों, मासा तथा लासा में एक विशेष संबंध होता है जिसके बारे में आज हम सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम दो संख्याएँ लेते हैं, 20 और 24। चलिए 20 और 24 हम संख्या लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन संख्याओं का हम मासा निकालेंगे, उसके बाद हम इनका लासा निकालेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। 20 और 24 का मासा। चलिए हम भाग विधि से यहाँ निकालते हैं। तो 24 को हम 20 से भाग देंगे, 20 इक्कम 20, 4 बचा। फिर हम इस 20 को 4 से भाग देंगे, 4 पंचे 20, 0 आया। उस समय भाजक 4 था, यानी जो मासा आया, मासा आया वो है 4। दोस्तों हमने यहाँ 20 और 24 का जो मासा निकाला है वो भाग विधि से निकाला है। आप किसी भी विधि से मासा निकालेंगे तो वो 4 ही आएगा। चलिए अब हम 20 और 24 का लासा निकालते हैं। तो यहीं साइड में हम निकाल ले रहे हैं 20 और 24 का लासा। तो चलिए इसको भी हम भाग विधि से ही निकाल ले रहे हैं। भाग देंगे दो दहाइयम बीस, दो बारहियम चौबीस, दो पंचे दस और दो छक बारह। आपको तब तक भाग देना था जब तक कि ये दोनों संख्याएँ किसी एक से कटती रहें। चलिए अब क्या करेंगे, इधर जो है और ये जो है सबका हम गुणा कर लेंगे। तो जो लासा आएगा वो क्या होगा, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे छः, ये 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 और ये सबका गुणा कर ले रहे हैं। तो दो दूना चार पंचे बीस और बीस छक्का एक सौ बीस। तो दोस्तों हमने दो संख्याएँ ली हैं, बीस और चौबीस। हमने इनका मासा निकाला चार आया और इनका लासा निकाला एक सौ बीस आया। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हम क्या देखते हैं, पहली संख्या, पहली संख्या और दूसरी संख्या का आप गुणा करिए।
चलिए पहली संख्या कितनी है? बीस। और दूसरी संख्या कितनी है? चौबीस। गुणा करेंगे तो कितना आएगा? चौबीस दुन्ना अड़तालीस यानी चार सौ अस्सी आएगा। अब हम क्या करते हैं, इनका जो मासा आया था और लासा, उनका भी हम गुणा करते हैं। तो चलिए इनका जो मासा था और इनका जो लासा था, हम इनका भी गुणा कर ले रहे हैं। तो मासा आया था चार और लासा जो आया था 120 आया था। तो 120 चौक के 12 चौक 48 यानी 480। तो देखिए दोस्तों, हमने क्या देखा, उन दो संख्याओं का जो गुणनफल है वो भी 480 है और मासा तथा लासा का गुणनफल भी 480 है। तो ये बहुत ही रोचक बात है कि जब हम दो संख्याएँ लेते हैं और उनका गुणनफल हम ज्ञात करते हैं तो वो जो गुणनफल होता है उनके लासा और मासा के गुणनफल के बराबर होता है। तो दोस्तों यहाँ से हमें क्या सीख मिलती है, यानी पहली संख्या पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या वो किसके बराबर होगी, मासा गुणे लासा। लेकिन यह नियम कब लागू होता है, जब दो ही संख्याएँ होंगी तब लागू होता है। अगर हम यहाँ तीन संख्याएँ ले लेते और उन तीनों का गुणा करते तो वह गुणनफल उनके लासा और मासा के गुणनफल के बराबर कतई नहीं होता। तो यह जो नियम लागू होता है सिर्फ दो संख्याओं के लिए है। इस चीज़ को ध्यान रखना है कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मासा गुणे लासा, यह सिर्फ दो संख्याओं पर लागू होता है। तो चलिए दोस्तों, इस सूत्र पर आधारित हम कुछ प्रश्नों को हल करते हैं। तो हमारा जो पहला प्रश्न है, दो संख्याओं का लासा तथा मासा क्रमशः छियानवे तथा आठ है, यदि इनमें से एक संख्या बत्तीस हो तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जो हमें ज्ञात है उसको हम लिख लेते हैं। तो कहा गया है दो संख्याओं का लासा तथा मासा क्रमशः छियानवे तथा आठ है, यानी जो लासा है लासा छियानवे है और मासा जो है वो आठ है। फिर आगे क्या कहा जा रहा है, यदि इनमें से एक संख्या बत्तीस हो, यानी पहली संख्या हम इसको मान लेते हैं या दूसरी संख्या भी मान सकते हैं, पहली संख्या बराबर है बत्तीस, तो कह रहा है कि आप दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए, यानी दूसरी संख्या क्या होगी। तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर क्या होगी। चलिए हम क्या करेंगे, हमें पता है कि दो संख्याओं का लासा गुणे मासा उन संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। तो पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर होता है मासा गुणे लासा। अभी अभी हमने इसके पहले देखा है। चलिए अब पहली संख्या कितनी है, बत्तीस, तो इसके स्थान पर हम बत्तीस लिखेंगे, गुणे दूसरी संख्या हमें इसे निकालना है, मासा कितना है, आठ है, तो आठ लिखेंगे, लासा कितना है, छियानवे है। चलिए अब दूसरी संख्या हमें निकालना है, तो हम क्या करेंगे, बत्तीस को पक्षांतर करेंगे, यानी इस पार लाएंगे, तो गुणा का निशान है तो इस पार लाएंगे तो किसमें बदल जाएगा, भाग में बदल जाएगा। चलिए दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर आठ गुणे छियानवे, ये तो लिखा ही था दाएं पक्ष में, और बत्तीस को इधर लाए तो क्या हो गया, भाग में बदल गया। अब इसको हम देख रहे हैं कट रहा है कि नहीं कट रहा है, तो बत्तीस इक्के बत्तीस और बत्तीस तिया छियानवे, तो जो आया क्या बचा यहाँ पे, आठ गुणे तीन, तो आठ गुणे तीन बराबर आठ त्रिक चौबीस, यानी जो दूसरी संख्या आई वो क्या है, चौबीस है। तो चलिए दोस्तों, इससे संबंधित जो दूसरा उदाहरण है वो यह है कि दो संख्याएं क्रमशः बत्तीस और चौबीस हैं, यदि इनका लासा छियानवे है तो मासा ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम लिखते हैं, इसको एक एक करके जो दिया है उसको हम लिख लेते हैं। तो दो संख्याओं में एक संख्या बत्तीस है, यानी हम पहली संख्या, पहली जो संख्या है वो है बत्तीस, दूसरी संख्या जो ज्ञात है, दूसरी संख्या वो है चौबीस, और कह रहा है यदि इनका लासा छियानवे है, यानी लासा दिया है छियानवे। तो कह रहा है कि मासा ज्ञात कीजिए, मासा बराबर हाउ मेनी. तो चलिए हम जानते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है उनके Masa aur lasha के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ लिख भी सकते हैं, हम जानते हैं, हम जानते हैं, चलिए हम जानते हैं पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मासा गुणे लासा। क्या करेंगे, जो ज्ञात है उसको लिख लेते हैं। पहली संख्या है बत्तीस गुणे दूसरी संख्या है चौबीस, बराबर का चिन्ह लगाएंगे। मासा हमको निकालना है, लासा छियानवे है। तो भाई हमको मासा निकालना, तो मासा को उस पार रखेंगे और छियानवे को हम इस पार लाएंगे। तो जब छियानवे इस पार आएगा तो भाग में बदल जाएगा। ये पक्षांतर का नियम है। मासा अब इधर हम हल करते हैं, बत्तीस इक्के बत्तीस, बत्तीस तिया छियानवे, तीन इक्के तीन और तीन अट्ठे चौबीस। तो मासा कितना है, मासा बराबर आठ, यानी आठ बराबर मासा। या हम इसको लिख सकते हैं मासा बराबर आठ।
तो ये था लासा और मासा में संबंध। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों हमारा ये जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।